Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Vinod learning hub. Students, हमारा आज का टॉपिक है human reproduction ट्वेल्थ biology का थर्ड चैप्टर, और इस चैप्टर से मैं आपको 80 प्लस क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा for upcoming different competitive exams like आपका E M R S T G T, P G T, H P T G T, P G T या other state T G T, P G T, उन सभी के लिए ये कंटेंट जो है वो सफिशिएंट और क्वालिटेटिव रहने वाला है। सो हमारा पहला क्वेश्चन है, accessory genital gland found only in male is prostate gland है जो ओनली मेल में पाई जाती है। अब हम वहाँ पे अदर ऑप्शन देखते हैं। अगर मैं कॉपर्स ग्लैंड्स की बात करूँ, जिसे जो है वो बल्बो इरिथ्रल ग्लैंड भी कहा जाता है, जो कि ओनली मेल में पाया जाता है और रिस्पॉन्सिबल किस लिए होती है, पेनिस के लुब्रिकेशन के लिए जो है कॉपर्स ग्लैंड रिस्पॉन्सिबल होती है। सेकंड ऑप्शन है आपका बैरोथिन सॉरी बार्थोलिन ग्लैंड, जो कि बिल्कुल होमोलोगस है कॉपर्स और बल्बोरिथ्रल ग्लैंड में। फ़र्क इतना है, जो कॉपर्स और बल्बोरिथ्रल ग्लैंड है वो मेल में पाई जाती है और जो बैरोथिलिन ग्लैंड है वो फीमेल में पाई जाती है। काम इनका सेम होता है लुब्रिकेशन में। जो कॉपर्स ग्लैंड है वो मेल के पेनिस में करती है और जो वेल्थोलिन ग्लैंड है वो वेजाइना में लुब्रिकेशन का काम करती है। ओके, थर्ड ऑप्शन है आपका पेरिनियल ग्लैंड, जो कि नियर the anus होती है और ऑर्डर सब्सटेंस को रिलीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। फोर्थ है आपका जो इस क्वेश्चन इस क्वेश्चन का आंसर भी है वो है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड क्या बोलता है कि ये भी मेल में पाई जाती है, जो कि जो मेल का सीमेन होता है ना, जो पेनिस से रिलीज होता है, टेस्टिस में बनाया जाता है, वो एल्कलाइन नेचर का उसको न्यूट्रलाइज कर देता है, the acidity of vagina. ठीक है, क्या करता है वो एल्कलाइन नेचर का होता है सीमन, और जो वेजाइना की एसिडिटी होती है उसको न्यूट्रलाइज करता है। तो आपने ये चीज़ ध्यान रखना है किसका फंक्शन है, ये है आपका प्रोस्टेट ग्लैंड का। ठीक है दोस्तों, जो मेरे चैनल पे ऑलरेडी सब्सक्राइबर है उन सभी को पता है कि मैंने आपको इलेवंथ बायोलॉजी का सिलेबस कंप्लीट करवा दिया हुआ है अच्छे से, हर एक चैप्टर से जो है सौ सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन करवाए हुए हैं और मैं हर एक चैप्टर में टू टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कराता हूँ, concept based as well as memory based. जो कंसेप्ट बेस्ड है वहाँ मैं आपको डिटेल में कंसेप्ट बताता हूँ और जो मेमोरी बेस्ड है उसको मैं जस्ट जो है फॉरवर्ड आउट करता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट है आपका type of cleavage found in mammal is that is the holoblastic cleavage पाई जाती है मैमल्स में। होलोब्लास्टिक क्लीवेज का मतलब क्या होता है कि जिसमें जो एग है वो कम्प्लीटली डिवाइड हो जाए, टू इक्वल हाफ में एक फोरो बन जाए और कम्प्लीटली डिवाइड हो डिवाइड हो जाए। ठीक है, तो वो होता है आपका होलोब्लास्टिक क्लीवेज। अगर हम देखा जाए जनरली मैमेलियन एग की अगर हम बात करते हैं, आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि मैमेलियन एग कैसा होता है, वो होता है आपका ए लेसिथल एग और माइक्रोलेसिथल एग। ए लेसिथल एग मतलब कि उसमें यॉक प्रेजेंट नहीं होता हुआ, यानी absent of yolk is known as alecithal egg. ठीक है, यानी मैमेलियन एग कैसा होता है, ए लेसिथल एग होता है, आपने ये ध्यान रखना है। उसमें डिवीजन कैसी होती है, वो होती है होलोब्लास्टिक।
The only human system that is derived from all three germ layers वो है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम। इकलौता ऐसा सिस्टम है जो तीनों आपके जर्म लेयर से डिराइव्ड होता है, यानी एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म तीनों से ये डिराइव्ड होता है, ठीक है। अगर आपने फर्दर देखना है कि एक्टोडर्म से क्या क्या रिलीज होता है, एंडोडर्म से क्या होता है और एक्सोडर्म से क्या होता है, तो आप ये स्लाइड पढ़ सकते हैं, आपको यहाँ पे पता लग जाएगा, ठीक है। At the end of first meiotic division the male germ cell differentiate into secondary spermatocyte. Simple चीज़ है, इसको आपने सिंपल भाषा में समझना है कि जो आपका स्पर्मेटोगोनिया है वो क्या बनाता है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। फिर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में जो है मियोसिस वन होती है जो क्या बनाता है, दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, ठीक है। यानी जब मियोसिस वन का एंड होता है तो क्या बनता है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स। फिर इसमें क्या चलती है, मियोसिस टू, जो कि फर्दर क्या बनाता है, स्पर्मेटिड। स्पर्मेटिड जो कि आगे स्पर्मेटोजोआ बनाते हैं। तो आपका क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जब मियोसिस वन कंप्लीट होती है तो क्या बनता है, वो बनता है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। अगला क्वेश्चन आपका क्या बन सकता है कि अगर मियोसिस टू कंप्लीट होगी तो क्या बनेगा, तो वहाँ बनेगा आपका यहाँ से स्पर्मेटिड। वही चीज़ यहाँ पे जो है यहाँ थ्योरी में बताया हुआ है, आप इसको भी रीड आउट कर लेना। At menopause there is a rise in urinary excretion of, क्या होता है वहाँ पे, वहाँ पे जो है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और फॉलिकल स्टिमुलाइजिंग का एक्सक्रीशन होता है। मैं इस पर अलग से वीडियो बना लूँगा, जो फीमेल के केस में मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है उसमें मैं डिटेल में वीडियो बना दूंगा। अगर आपने सुना होगा मेनोपोज, मेनोपोज और आपका जो ये इसका टर्म है कि जब फीमेल के जो है वो पीरियड्स लास्ट स्टेज में होता है, यानी जब एज जो है फिफ्टी के अराउंड होती है तो वो होता है आपका मेनोपोज कंडीशन, ठीक है। यानी यहाँ पे पीरियड्स जो है वो रुक जाते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन एफ एस एच और एल एच की, कि estrogen hormones is used to inhibit the production of F S H and L H in females. F S H और एल एच के जो हार्मोन सिक्रेशन है वो एस्ट्रोजन जो इनहिबिट करता है। ड्यूरिंग मेनोपोज में क्या होता है, level of estrogen in the blood decrease हो जाता है। So estrogen can not inhibit the F S H and L H at the time of menopause. Therefore F S H and L H are produced after menopause in large quantity, ठीक है। तो आपने ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना है। Maximum growth, growth of human foetus कब होता है, एट मंथ में मैक्सिमम ग्रोथ होती है बच्चे की। Development of secondary sexual characters in female are control by estrogen जो है वो सारे सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर जो है कंट्रोल करता है। Unfertilised egg of human contains one X chromosome होता है जो अनफर्टिलाइज्ड एग होता है। Rule of embryonic development was given by von Wernher ने एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के रूल दिए हैं। Study of abnormal embryonic growth comes under teratology में, ठीक है। Sertoli cells are regulated by a pituitary hormone known as follicle stimulating hormone. Prostate gland is present around the urethra. Sperm duct in males is vas deferentia.
Which of the following constitute male reproductive system? That is the prostate gland. Non flagellated sperm are found in both Astacus और एस्केरिस में जो नॉन फ्लैजिलेटेड स्पर्म पाया जाता है। Spiral and determinative cleavage is common among Annelida and Mollusca में जो स्पाइरल और डिटर्मिनेटिव क्लीवेज पाई जाती है। Meroblastic cleavage takes place in chick, जो चिक होता है वहाँ पे आपका मीरोब्लास्टिक क्लीवेज पाई जाती है। सारे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है जो आपको जस्ट याद रखने हैं। इसमें अगर मैं कंसेप्ट बताने लग गया तो फिर आपको थ्योरी थ्योरी पढ़नी पड़ेगी जो आप खुद भी रीड आउट कर सकते हैं। इन मेसोलेसिथल एग क्लीवेज कैसा होता है वहाँ पे, जो मेसोलेसिथल एग में होती है वो अनइक्वल और होलोब्लास्टिक क्लीवेज होती है। Division of human egg is unequal और होलोब्लास्टिक होती है। ह्यूमन एग जो है योक फ्री होता है, हमने देखा था स्टार्टिंग में कि वो एलेसिथल एग होता है, मैंने आपको पहले ही बताया था, ठीक है। डिवीजन ऑफ ह्यूमन एग कैसी होती है, बिल्कुल इक्वल होती है और होलोब्लास्टिक होती है, जिसमें कि जाइगोट के दो इक्वल हाफ बनते हैं, जिसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, फर्दर जो है वो होलोब्लास्टिक क्लीवेज उसको हम बोलते हैं। यानी जाइगोट के बाद आपका जो है ब्लास्टोमेयर बनता है, ठीक है, फिर आपका जो है वो मोरुला बनता है, गैस्ट्रुला बनता है, अल्टीमेटली एक बेबी डेवलप होता है, ये सब यहाँ पे चलता है। आप यहाँ देख सकते हैं कि in holo it is holoblastic due to the microlecithal condition of the egg, ठीक है, जो कि रेडियल इनडिटर्मिनेट है और इक्वल है। होलोब्लास्टिक मतलब कि <clears throat> सॉरी पूरे एग का डिवाइड होना वो आपका होलोब्लास्टिक कहलाता है। Scrotum communicates with abdominal cavity through the linguinal gland. अब आप लिंग्विनियल कैनाल, आप पूछोगे स्क्रोटम क्या होता है, मैंने पिछली वीडियो में आपको डिटेल में पढ़ाया था। स्क्रोटम आपका एक पाउच जैसा है जिसके अंदर टेस्टिस होती है। वो क्या करता है कि जो बॉडी टेम्परेचर है आपका नॉर्मल 37 डिग्री सेल्सियस, उससे जो है 1 से 3 डिग्री सेल्सियस कम करता है। कितना, 1 से 3 डिग्री सेल्सियस कम करता है, और यानी आपका जो है वो स्पर्म बनाने के लिए वो एक परफेक्ट टेम्परेचर बनाता है। Spermatogenesis and sperm differentiation are under the control of follicle stimulating hormone. Menstruation is caused by fall in progesterone level. Chromosomes in primary sex cells is diploid. The number of chromosomes in human male germ cells and sperm respectively are 46 and 23 pairs. Which of the following organ is differentiated first during development? जब डेवलपमेंट होती है सबसे पहले जो है हार्ट डिफरेंशिएट होता है। Fertilizins are the substances secreted from the mature egg. Name the hormone released during the release of sperm is adrenaline.
यहाँ पे लिस्ट है पार्ट वन और पार्ट टू, यहाँ पे आपने खुद मैच कर लेना है कि ये इधर आंसर है। यहाँ पर पार्टुरेशन का मतलब क्या होता है, अल्टीमेटली बेबी प्रोड्यूस होना है। आपका जेस्टेशन पीरियड क्या होता है, मतलब कि बिटवीन प्रेगनेंसी और बर्थ के बीच होता है जेस्टेशन पीरियड। ओवुलेशन मतलब कि जब आपका एग रिलीज होते हैं, ठीक है। आपका इम्प्लांटेशन क्या होता है, कंसेप्शन क्या होता है, आप यहाँ पे ये चीज़ देख सकते हैं। The duration of the survival of the sperm in the female genital tract is the longest of four years in bats. Bat एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पे जो स्पर्म है वो चार साल के लिए जो है लाइव कर सकता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। Acrosome is formed by the Golgi, Golgi body से जो है एक्रोजोम बनाया जाता है। Androgens influence male libido by acting on testis, ठीक है दोस्तों। सो जो ये आपकी वीडियो है वो थोड़ी छोटी सी थी, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं थे, चैप्टर ही छोटा है क्योंकि इससे जो रिलेटेड क्वेश्चन है वो मैंने पिछले प्रीवियस चैप्टर में कवर करवा दी है। सो इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, जितने हैं उतने मैंने आपको बता दिया है, ठीक है दोस्तों। तो आई थिंक आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपने फर्दर डिटेल सिलेबस पढ़ना है मेडिकल tgt pgt के लिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस करें और अगर हो सके तो आप इसको भी शेयर भी कर देना, ठीक है। So this is all about today, thanks for watching, धन्यवाद।